हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जंतु विज्ञान Animal Science से रिलेटेड क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो Animal Science के टॉपिक में से पहला क्वेश्चन जो है वह है, अर्धसूत्री विभाजन के समय गुणसूत्रों का विनिमय या क्रॉस ओवर किस स्टेज में होता है? तो जब अर्धसूत्री विभाजन होता है तो उस समय जो गुणसूत्र होते हैं इनका जो विनिमय होता है या बोलें कि क्रॉस ओवर होता है, वह कौन से स्टेज के अंतर्गत होता है? ये स्टेज होता है पैकिटीन का स्टेज। इसी स्टेज में क्या होता है, अर्धसूत्र विभाजन के समय में गुणसूत्रों का विनिमय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्न में से कौन सा कृमि ट्यूबिकुलस स्वभाव वाला होता है? तो इनमें से कौन सा ऐसा कृमि है जो ट्यूबिकुलस स्वभाव वाला है? तो ट्यूबिकुलस बिहेवियर वाला है कीटोप्टेरिस। नेक्स्ट है, एंथ्रेक्स एक गंभीर संक्रमणकारी रोग है जिसका कारण क्या है? तो एंथ्रेक्स जो रोग है इसका कारण है gram positive bacteria. Next question है, टर्नर सिंड्रोम का कैरियोटाइप क्या है? तो जो इसका कैरियर है टर्नर सिंड्रोम का, वो कौन सा कैरियर टाइप है? Forty four X O. Next question है, लैंप ब्रुश गुणसूत्र सक्रिय रूप से किसमें भाग लेते हैं? तो लैंप ब्रुश जो गुणसूत्र होते हैं ये सक्रिय रूप से आरएनए तथा प्रोटीन के संश्लेषण में भाग लेने वाले गुणसूत्र हैं। नेक्स्ट है, मनुष्य के माइटोकॉन्ड्रिया में प्रोटीन कोडिंग जीन्स की संख्या कितनी होती है? तो जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है जिसे कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है, जहाँ पर ऊर्जा बनती है, तो यहाँ पर क्या होता है, प्रोटीन कोडिंग जीन की जो संख्या होती है वो कितनी होती है, थर्टीन होती है। आगे बात करें, मानव का अगुणित जीनोम किसका बना हुआ होता है? तो मानव का जो अगुणित जीनोम होता है वो थ्री पॉइंट थ्री टेन की power nine B P D N A का बना हुआ होता है, ये इसका जीनोम है। आगे है, इमेलोजेनिन मार्कर का प्रयोग किया जाता है किसमें? तो इमेलोजेनिन मार्कर जो होता है इसका प्रयोग किया जाता है लिंग निर्धारण के लिए। नेक्स्ट है, आर एच कारक की आवश्यकता किस क्रिया में होती है? तो आर एच कारक की जो आवश्यकता होती है वो ट्रांसक्रिप्शन की क्रिया में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर, हिस्टोन्स होते हैं, तो जो हिस्टोन्स होते हैं ये क्या होते हैं, बेसिक प्रोटीन्स होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेंडन्स किसको जोड़ते हैं? तो जो टेंडन्स होते हैं ये क्या करते हैं, जो पेशी होती है, हमारी मांसपेशियां होती है, इनको हड्डियों से जोड़ते हैं। और एक चीज़ होता है लिंगामेंट, तो लिंगामेंट क्या करता है, बोन को बोन से जोड़ने का काम करता है। तो आपसे पूछे कि बोन को बोन से कौन जोड़ता है, तो आप बताएंगे लिंगामेंट। और टेंडन्स क्या करते हैं, जो पेशियां होते हैं इनको हड्डियों से जोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑर्गन ऑफ कोर्टी का निर्माण कहाँ पर होता है? तो ऑर्गन ऑफ कोर्टी जो होता है इसका निर्माण होता है रोम कोशिकाओं की चार पंक्ति से। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, मलेरिया रोग की प्रतिरोधक दवा का निर्माण किससे किया जाता है? तो जो मलेरिया रोग होता है इसके लिए जो प्रतिरोधक दवाएं बनाई जाती है इनको सिनकोना के पौधे से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आवश्यक अमीनो अम्ल है? तो जो आवश्यक अमीनो अम्ल की जो संख्या होती है वो कितनी हो, टोटल अमीनो अम्ल की संख्या होती है वो तो बीस होती है, लेकिन जो आवश्यक अमीनो अम्ल होते हैं ये कितनी होती हैं, टेन होती हैं। तो इनमें से कौन सा एक आवश्यक अमीनो अम्ल है? तो वह है ट्रिप्टोफैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्केहेलमिन्थिस में पाई जाने वाली सीलोम क्या होती है? तो एस्केहेलमिन्थिस में पाया जाने वाली जो सीलोम है ये है स्यूडो सीलोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्षियों में पाए जाने वाले सिरिंग्स का प्रयोग किया जाता है। तो पक्षियों में पाई जाने वाली जो सिरिंग्स होती है इसमें किसका प्रयोग ध्वनि उत्पादन के लिए करते हैं। पक्षियों में सिरिंग्स लगी होती है जिसका उपयोग वे ध्वनि प्रोड्यूस करने के लिए करते हैं। नेक्स्ट है, एल्केप्टोन्यूरिया के प्रमुख लक्षण क्या है? तो एल्केप्टोन्यूरिया के जो लक्षण हैं उनमें प्रमुख लक्षण है हेमोजेनेटिक अम्ल का बनना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टार्नेरिया लार्वा पाया जाता है किसमें? बेलेनोग्लोसस में पाया जाता है। नेक्स्ट है, सेपिया जंतु में कितनी भुजाएं होती है? सेपिया जंतु में दस भुजाएं होती है। नेक्स्ट है, पेशियों की क्रियात्मक इकाई कहलाती है। तो पेशियों की जो क्रियात्मक इकाई है ये क्या कहलाती है? सार्कोमियर कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊतकों को संरक्षित करने वाला स्थायी कारक विलयन कारणों में, में तरल बना हुआ होता है एथेनॉल, क्लोरोफॉर्म और ग्लेशियल एसिटिक एसिड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेंढक के परिवर्धन में ब्लास्टुला अवस्था क्या कहलाती है? तो मेंढक के परिवर्धन में जो ब्लास्टुला अवस्था है ये कहलाती है सीला ब्लास्टुला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रमिक मधुमक्खी में पोलन बास्केट किस भाग में पाई जाती है? तो जो श्रमिक मधुमक्खी होती है इनमें पोलन बास्केट जो होता है वह मेटाथोरेसिक लेग्स में पाई जाती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? तो इनमें से जो मीथेन है सी एच फोर, ये क्या होती है? एक ग्रीन हाउस गैस है। नेक्स्ट है, शरीर में रक्तदाब का नियंत्रण किया जाता है किसमें? तो जहाँ पर एड्रिनल ग्रंथि होती है, जो एड्रिनल ग्रंथि होती है वो क्या करती है, जो हमारी ब्लड प्रेशर रहती है और जितनी भी चीज़ें हमें जो डर लगती है, खुशी होती है, इन सब का जो नियंत्रण होता है वह किस, कौन सी ग्रंथि करती है? एड्रिनल ग्लैंड करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्गीकरण की पंच जो पांच जगत है उसकी परिकल्पना का प्रतिपादन किसने किया था? तो जो पांच क्लासिफिकेशन है इसको किसने दिया था, किसके द्वारा दिया गया था? तो विटकर के द्वारा इसको दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जल निकाय में उच्च जैविक ऑक्सीजन मांग बीओडी प्रदर्शित करती है? तो किस जल में होती है? तो उच्च जैविक जो ऑक्सीजन मांग होती है बीओडी, यह सूक्ष्म जीवों के प्रदूषण के उच्च स्तर को प्रदर्शित करती है। जहाँ पर प्रदूषण अधिक रहता है वहाँ पर बीओडी अधिक होती है। नेक्स्ट है, मधुमक्खी के नर जिनको ड्रोन कहा जाता है क्या होते हैं? वो हैप्लाइड होते हैं। नेक्स्ट है, संघ एनालिडा तथा मोलस्का के बीच के संयोजक कड़ी क्या है? तो नियोपिलिना है। नियोपिलिना क्या है? एनालिडा और मोलस्का के बीच की संयोजक कड़ी के रूप में काम करते हैं, यानी कि ये दोनों की तरह व्यवहार करते हैं, एनालिडा की तरह भी और मोलस्का की तरह भी। कौन? नियोपिलिना। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा यहाँ, तिलचट्टा के उत्सर्जन अंग जो है वो कौन सी हैं? तो, तो तिलचट्टा जो होते हैं इनमें जो एक्सक्रेटरी ऑर्गन्स है वह कौन सी हैं? तो यहाँ पर कौन सी चीज़ें हैं? मैलपीघियन नलिकाएं। जो मैलपीघियन नलिकाएं होती है वो किसकी? तिलचट्टा के उत्सर्जन अंग हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट है, केंचुए में टिप्लोसोल भाग क्या होता है? जो केंचुए में टिप्लोसोल रहता है ये उनके आंत का एक भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंचुए की कौन सी रुधिर वाहिनी रुधिर के वितरण एवं संग्रह दोनों का काम करता है? तो केंचुए में पृष्ठ रुधिर वाहिनी होती है जो क्या करती है? रुधिर को वहन करने, वितरण करने यानी कि अपने शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाने और स्टोरेज दोनों का काम करती है पृष्ठ रुधिर वाहिनी।
नेक्स्ट है, किसमें बहुकेंद्रीय की एपिडर्मिस पाई जाती है? तो किसमें एपिडर्मिस बहुकेंद्रीय पाई जाती है? एस्केरिस। जो एस्केरिस रहते हैं इन इसमें बहुकेंद्रीय की एपिडर्मिस पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंग अति दीर्घ वसा अम्ल श्रृंखलाओं का ऑक्सीकरण करता है? तो प्रॉक्सीसोम जो होते हैं ये कोशिका अंग हैं जो अति वसा अम्ल श्रृंखलाओं का क्या कर लेते हैं, ऑक्सीकरण कर लेते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक एंजाइम कोशिका चक्र के नियंत्रण में शामिल है? तो जो कोशिका चक्र होता है इनके नियंत्रण के लिए कौन सा एंजाइम उपयोग में आता है? साइक्लिन आश्रित प्रोटीन काइनेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, टीआरएनए की तृतीयक संरचना किस प्रकार की आकृति की होती है? तो जो टी आरएनए जो होती है वो कई प्रकार की होती है, एक मैसेंजर आरएनए होती है, एक ट्रांसफ़र आरएनए होती है। तो ये सब जो टी आरएनए है इनकी जो तृतीयक संरचना है ये किस तरीके की आकृति की होती है? ये क्लोवर पत्ती जो होती है इसकी आकृति की होती है। नेक्स्ट है, मानव में लिंग निर्धारण के लिए कौन सी जीन आवश्यक है? तो मनुष्य में इनके लिंग के निर्धारण के लिए जो जीन आवश्यक है वह है एस आर वाई। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक विटामिन डीएनए के संश्लेषण के लिए आवश्यक है? तो कौन सा एक विटामिन है जो डीएनए के संश्लेषण के लिए है? फॉलिक अम्ल। नेक्स्ट है, फैसियोला हिपेटिका के विकास में लार्वा अवस्थाओं का निम्न में से कौन सा एक अनुक्रम सही है? तो यहाँ पर जो फैसियोला हिपेटिका है इनके विकास में जो लार्वा होता है इनकी अवस्थाओं का सही क्रम बताना है। तो सबसे पहला इनकी लार्वा अवस्था में है मिरासीडियम, उसके बाद है स्पोरोसिस्ट, तीसरा है रेडियोसर्क्रिया और चौथा है मेटासर्क्रिया। आगे है, कोलंबा में कौन सा वायु कोश युग्मित नहीं होता? तो जो कोलंबा है इनमें कौन सा वायु कोश है वह युग्मित नहीं रहता है, पेयर में नहीं होता है। तो ये अंतराजंतुक है जो कि पेयर में उपस्थित नहीं रहते हैं। नेक्स्ट है, सोमेटोस्टिन हार्मोन किससे स्रावित है? तो सोमेटोस्टिन हार्मोन जो होता है ये अग्नाशय की डेल्टा कोशिकाओं से स्रावित होता है। अग्नाशय में देखिए अल्फा बीटा सेल भी होती हैं। तो ये अल्फा सेल किसके लिए होती हैं? ग्लूकोज के लिए होती हैं। और जो बीटा सेल किसके लिए होता है? इंसुलिन के स्रावण से होता है। नेक्स्ट है फास्फोग्लूकोनेट के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड बनने के साथ साथ और कौन से मोनोसेकेराइड बनते हैं? तो कार्बन डाइऑक्साइड के बनने के साथ पेंटोस मोनोसेकेराइड भी बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉम्बिकोल क्या है? तो बॉम्बिकोल क्या है? एक फेरोमोन है।
नेक्स्ट है, निम्न में से किसने प्रोटीन की हेलिक्स संरचना को प्रस्तावित किया था? तो जो प्रोटीन है इनकी हेलिक्स संरचना है, इसको किसने बताया था? पॉलिंग तथा कॉरे ने बताया था। नेक्स्ट है, गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन किस जीन से संबंध रखती हैं? तो जो गंगा में पाया जाता है डॉल्फिन, ये किससे संबंधित होती हैं? प्लेटेनिस्टा से संबंधित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस पर कार्य करते हुए बीडल और टाटम ने एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना का प्रतिपादन किया था? तो सबसे पहले तो याद रखना है कि एक जीन एक एंजाइम है, इस सिद्धांत को किसने दिया था? तो बीडल एवं टैटम के द्वारा दिया गया था। और ये किस पर कार्य करते हुए इन्होंने ये सिद्धांत पाया था? न्यूरोस्पोरा क्रासा पर काम करते हुए इन्होंने इस सिद्धांत को देखा था। नेक्स्ट है, एराविकुलम नेशनल पार्क किसके लिए प्रसिद्ध है? तो एराविकुलम जो नेशनल पार्क है यह नीलगिरी ताहर के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सर्वाधिक उत्पादीय जलीय तंत्र है? तो इनमें से जो प्रवाल भित्ति परितंत्र है ये सर्वाधिक उत्पादी जलीय तंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेयजल में निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति की अधिकता से मेट हीमोग्लोबिनिया होता है? तो मेट हीमोग्लोबिनिया रोग जो होता है वो पेयजल में किसकी अधिकता से कारण होता है? नाइट्रेट्स की अधिकता के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक मीन मछली डियो डिपोन है नहीं है? तो कौन सी है? नोटोप्टेरस एसपी जो है एक मीन मछली नहीं है।